So hey everyone again, so आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल हो जाएगा क्योंकि अभी तक तो आपने इनपुट से कंट्रोल करना सीखा होगा, अभी तो आपका jarvis कुछ ऐसा लग रहा होगा कि यार स्क्रिप्टेड है, बट शायद आज आपके सामने कुछ ऐसा हो जाए जिसके थ्रू आज आपका jarvis खुद से सुनना और बोलना स्टार्ट कर सके। सो आज के इस वीडियो पे हम कवर करेंगे, पहले तो आपने अभी तक जितनी भी चीज़ें की हैं उसे इनपुट्स हटाएंगे, इनपुट्स के प्लेसेस पे हम इस lesson function का यूज़ करने वाले हैं। साथ ही आपको अगर याद हो तो हमने स्पीक function का यूज़ किया था और वो सिर्फ सिंगल डायलॉग दे रहा था, तो हम इससे multiple dialogues का यूज़ करेंगे। So without further any delay let's start the video. So आपके सामने है एक फोल्डर और आपके सामने है VS Code, इसे आपको उसकी हेल्प से ओपन कर ही लेना है। चलो, ओपन करने के बाद आपका jarvis का फोल्डर कुछ ऐसा दिख रहा होगा। तो सबसे पहले हम यहीं से स्टार्ट करेंगे। फ्रॉम NetHyTech TTS start करते हैं। NetHyTech STT import listen. So guys, यहाँ पे lesson function को हमने यहाँ पे कॉल कर लिया है। ये मैंने पैकेज प्रिपेयर करके रखा है, अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो अभी जाओ और देख लो, आपको समझ में आ जाएगा सारी चीज़ें। इस वाले फंक्शन को मैं अभी यहाँ से हटाऊँ क्योंकि इसका नीडेड नहीं है। इसके बाद मैं एक डेफ function बनाऊंगा, def check function, def check। अब ये चेक के अंदर कोई आर्ग्यूमेंट पास नहीं होगा, ये करेगा क्या? तो अगर आपको याद हो तो इस वाले अगर मैं फाइल के अंदर जाऊं जो कि कोड हमने बनाया था, प्रिपेयर किया था, तो इस कोड के अंदर आपने ध्यान दिया होगा कि हम एक फाइल क्रिएट कर रहे हैं। कौन सी फाइल क्रिएट कर रहे हैं? Recognising file. Recognising file कहाँ पे होगी हमारी? इनपुट, मतलब हमारा जो करंट डायरेक्टरी है उसमें input.txt के अंदर फाइल ओपन हो जाएगी और उसके अंदर सारी चीज़ें लिखना स्टार्ट कर देगा। That is fine, but now here it is कि आप जब भी इसे कॉल करोगे ना तो आपको एक फाइल क्रिएट करनी पड़ेगी जो कि चेक function की होगी। मतलब कि आपने यहाँ पे एक फाइल क्रिएट कर दी input.txt की, ठीक है, ये आपकी करंट डायरेक्टरी में हो गई। लेकिन अभी इसके अंदर जो टेक्स्ट आ रहा है ना उसको चेक करने के लिए आपको चेक function बनाना पड़ेगा। आप इसका नाम कुछ ऐसा भी लिख सकते हो, चेक इनपुट्स, ठीक है। और इसके नीचे आ जाओ। अभी करना क्या, अभी आपको करना है आउटपुट, पहले सबसे पहले डिसाइड करना है। Output underscore text is equals to, देखो ये लॉजिक है, गलत भी हो सकता है, बट लास्ट में आपको चीजें सीखने के लिए बहुत सारी मिलने वाली है, तो जैसा कर रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप आपको करना है। इसके बाद आपको वाइल का यूज करना है, वाइल, और यहाँ पे ट्रू का यूज करना है।
while true। अब ये ट्रू का यूज क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हम चाहते हैं कि ये हर सेकंड चेक करे, सेकंड भी नहीं मिली सेकंड्स के अंदर ये चेक करे कि इस वाले फाइल के अंदर जो कंटेंट है क्या वो हमारे मतलब का है। अगर मेरे मतलब का है तो उसे तुरंत चेक कर लो। अब ये चेक कैसे होगा और हम कैसे वेरीफाई करेंगे, तो इसके लिए मैं चाहता हूं कि आप यूज करो विथ फंक्शन का। अब ये विथ क्या है, विथ एक कीवर्ड है जो किसी भी फाइल को ओपन या क्लोज करने पे हेल्प करता है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे ओपन लिखूं, ओपन भी एक कीवर्ड है। अब मैं किस फाइल को ओपन करना चाहता हूं, मैं input.txt को ओपन करना चाहता हूं, ठीक है, और इसे मैं रीड करना चाहता हूं जो भी उसके अंदर है, और एज मैं इसे कॉल करूंगा ताकि मुझे इसे बार बार कॉल ना पड़ना पड़े, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा फाइल और इसके नीचे आ जाऊंगा। अभी मैं फाइल को क्या करूंगा, file.read function का यूज करूंगा। File.read dot lower, lower case में मैं यूज करूंगा सो that कहीं भी, क्योंकि जो हमारी पाइथन लैंग्वेज है वो केस सेंसिटिव लैंग्वेज है, तो आप उसमें कोई भी कीवर्ड अगर मिस करते हो तो हो सकता है आपका आउटपुट ना आए, तो इसलिए मैं लोअर केस का यूज कर रहा हूं यहाँ पे। अभी मैं इसे चाहूंगा कि इसे input underscore text का फॉर्म दिया जाए कुछ इस तरीके से, इसे एक वेरिएबल पे स्टोर कराया जाए। अभी मैं चाहता हूं यहाँ पे मैं लिखूं if input text is not equals to output text, अगर जो इनपुट टेक्स्ट है वो आउटपुट टेक्स्ट के बराबर नहीं है। मेरे कहने का मतलब क्या है, सीधा सीधा लॉजिक समझो। अभी मैंने इस पर डिफॉल्ट डाल दिया, फॉर एग्जांपल ये इस वाली फाइल को ओपन करता है, ठीक है, input.txt file को ओपन करता है। ओपन करने के बाद रीड करेगा उसे, उसे कुछ मिल गया, वहां पे कंटेंट मिल गया, हेलो मिल गया, मान लो यहाँ पे हमने बोला हेलो, हेलो को क्या करेगा वो चेक करेगा इन दोनों के फॉर्म में कि भाई ये इसके बराबर का है क्या, हेलो क्या नम के बराबर है, तो ये बताएगा यार नहीं है। अब जब नहीं है तब इन this situation हमारा जो आउटपुट टेक्स्ट होगा, आउटपुट टेक्स्ट वो क्या होगा, इनपुट टेक्स्ट हो जाएगा। समझ में आया? मतलब यहां पे हमने एक वेरिएबल डिक्लेयर कर लिया, ठीक है। अब यहां पे हमने एक फाइल बना ली, ओपन करने के बाद हमने चेक किया कि दोनों चीज सेम है या नहीं है। अगर दोनों चीज सेम नहीं है तो जो आउटपुट है ना उसकी वैल्यू तुम ये कर दो इनपुट टेक्स्ट वाली। अब हम आउटपुट फाइल के अंदर ऑपरेशंस परफॉर्म करेंगे। अब यहाँ पे हम लिखूंगा if output text, अगर आउटपुट टेक्स्ट आता है then in this situation आप क्या करोगे, आप करोगे ये कि आप चेक करोगे अपने ऑटोमेशन ब्रेन के अंदर उस सारे टेक्स्ट को पास कर दोगे, ठीक है। देखो अभी आपको समझ में आ जाएगा चीजें। अब यहाँ पे मैं आउटपुट टेक्स्ट को यहाँ पे भेज दूंगा, ऑल राइट। अगर ये चीज नहीं होती है then एल्स पास कर दो, बार बार मत चेक करते रहो। लेकिन ये तो चेक फंक्शन बनाना, अब क्या अगर हम इसे कॉल कर लेंगे तो हो जाएगा काम हमारा? नहीं होगा, क्योंकि आपने लिसन function तो ऑन ही नहीं किया ना। अब लिसन function ऑन करोगे तो ये कैसे ऑन होगा यार, ये तो एक सबसे बड़ी मुसीबत हो गई। क्यों मुसीबत हुई? क्योंकि यार लिसन function को जब आप कॉल करोगे, आप एक टाइम में पाइथन के अंदर एक फंक्शन को कॉल कर सकते हो, राइट। और यहाँ पे देखो दूसरा यहाँ पे फंक्शन है, तो या तो इसे कॉल कर सकते हैं या तो इसे कॉल कर सकते हैं। तो इस चीज को दूर करने के लिए हमारे पास एक मॉड्यूल है which is called threading. यहाँ पे मैंने थ्रेडिंग को इंपोर्ट किया। थ्रेडिंग को इंपोर्ट करने के बाद आपको आ जाना है अपने मेन फाइल में। यहाँ पे आपको लिखना है डेफ मेन, या फिर आप डेफ jarvis का नाम दे सकते हो उसे, def Jarvis. Okay, def Jarvis का हमने इसको नाम दिया। और jarvis का नाम देने के बाद हम इस पे क्या करेंगे, थ्रेडिंग का यूज करेंगे। तो सबसे पहले मैं t1 is equals to threading dot thread. Threading के अंदर थ्रेड नाम का एक मेथड होता है और उसके अंदर हम आर्ग्यूमेंट पास करते हैं जो कि होता है टारगेट। अब टारगेट यानी कि पहला फंक्शन जो हम स्टार्ट करना चाहते हैं। तो सबसे पहले मैं लिसन function को स्टार्ट करना चाहता हूं और इस बार हमें फंक्शन में कॉल करते समय ब्रैकेट देने की नीड नहीं है। और इसके बाद मुझे यहाँ पे बाहर आ जाना है। फिर मैं बनाऊंगा T2। T2 यानी हमको और कौन सा दूसरा फंक्शन है जो हम एक साथ चलाना चाहते हैं। तो थ्रेडिंग डॉट थ्रेड, यहाँ पे मैं लिखूंगा थ्रेड, और इसके अंदर मैं जो टारगेट पास करूंगा वो टारगेट होगा हमारा दूसरा फंक्शन, जैसे कि चेक function. मैं बहुत ही ब्रीफ पे और अच्छे तरीके से आपको समझा रहा हूँ। I hope चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। बस साथ साथ करते जाना, आपको बहुत अच्छे तरीके से चीज़ें समझ में आएंगी और आप खुद का jarvis कस्टमाइजेबल कर पाओगे। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे देखो एक्सपेरिमेंट करना स्टार्ट करो। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे चेक इनपुट लिखा, आप कुछ और लिखो। ओके, अब यहाँ पे जब आपको ये लॉजिक गलत हो जाए तो यार चेक करो, लॉजिक गलत होने की परवाह मत करो। लॉजिक गलत होगा तो क्या होगा, आप वापस से देख के सही कर सकते हो, ठीक है। तो इसके लिए परेशान मत हो, जो भी चीज़ें हैं बस देखते जाओ। इतना करने के बाद आप नीचे आओ, फिर T1 dot start, हमने थ्रेड तो बना ली लेकिन हम इसे स्टार्ट करना पड़ेगा। इसी तरह T2 को भी स्टार्ट करना पड़ेगा, T2 dot start. हमने दोनों को स्टार्ट तो कर दिया, लेकिन अभी अगर हम इसे रन करेंगे ना तो पहले ये स्टार्ट होगा फिर ये स्टार्ट होगा। हम इसे क्या करना है, join function की हेल्प से, डॉट join function की हेल्प से दोनों को हम ज्वाइन कर देंगे। Dot join T2 dot join and that is it. अब हम क्या करेंगे, jarvis function को यहाँ पे कॉल कर लेंगे कुछ इस तरीके से। अभी होगा क्या, Lesson function एक साथ ट्रिगर होगा, साथ में चेक function एक साथ ट्रिगर होगा। जो उसके अंदर टेक्स्ट आएगा, मेरा एक्सपेक्टेड आउटपुट क्या है, देखो मैं चाहता हूं अगर मैं बोलूं open YouTube Instagram Facebook website, तो ये मेरे को ओपन वो सारी चीजें ओपन करके दे दे। ये मेरा एक्सपेक्टेड है आउटपुट। हो सकता है एरर आए, तो मैं यहाँ पे इसे रन करता हूँ एंड let's see. Run करने के बाद ये सबसे पहले मेरे इनपुट वाली फाइल को लोड करेगा, वो वाली वेबसाइट को बैकग्राउंड में ऑन करेगा, वेबसाइट को बैकग्राउंड में ऑन करने के बाद मेरे कमांड्स का वेट करेगा, मेरे माइक्रोफोन को ऑन करेगा, ये सारी चीज़ें बैकग्राउंड में परफॉर्म करेगा। Open YouTube Instagram Facebook website, तो यहाँ पे देखो ये एक्सपेक्टेड काम तो इसने कर दिया, बट ये क्या कर रहा है देखो, लूप में सारी चीज़ें ओपन करता जा रहा है, राइट। अभी मैं इसको यहाँ पे क्लोज करूंगा और ये सबसे बड़ा थ्रेड है क्योंकि ये देखो ये अभी भी चल रहा था। ये होता है कोड के अंदर का बहुत बड़ा ग्लिच। तो अभी इसको रन करने से पहले मैं इसे वापस से ओपन करूंगा। रीज़न क्या हुआ है कि हमने इसे लूप के अंदर चला दिया है और ये बहुत ही ज़्यादा स्पीड करके जितनी भी चीज़ें बोली ना, ये देखो राइट, ये उसे ओपन ही करता जा रहा है कंटिन्यूअसली, ठीक है। यहाँ पे अगर output text आ गया है तो वो इसे इनपुट में कन्वर्ट कर रहा है, ओके। हो सकता है मेरा ये लॉजिक थोड़ा सा गलत हो, तो मैं एक काम करूंगा, अगर आपको भी ऐसे चेक करना होता है तो आप मेरे गिटहब अकाउंट में आप लोगों ने मुझे फॉलो करके रखा ही होगा, नहीं फॉलो करके रखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप मेरे प्रोफाइल पे वहाँ पे सीधे रिडायरेक्ट हो जाओगे, वहाँ से आप फॉलो करके रखो, सो that अगर मैं कोई भी कोड अपडेट करता हूँ तो आपका उसको एक्सेस मिल सके विदाउट किसी कॉस्ट के। तो यहाँ पे आप अगर स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको यहाँ पे एक jarvis v2 का फोल्डर मिलेगा। यहाँ पे jarvis v2 का फोल्डर मिला, बट यहाँ jarvis v2 ने v3 हमें देखना है क्योंकि v2 तो हमने दूसरे मेथड से बनाया था। आपको स्क्रॉल डाउन करना है, एडवांस देखो 42 लोगों ने स्टार मार्क करके रखा है। नेक्स्ट आप हो, आपको यहाँ पे स्टार मार्क करना है, ठीक है। जल्दी जाओ और यहाँ पे स्टार मार्क कर लो सो that ये कोड कभी भी आपके लिए एक्सेसिबल बन सके। तो इस कोड के अंदर आपको यहाँ पे देखना है कि एक फाइल होगी आपकी मेन फाइल, या फिर आप यूँ कहें तो jarvis फाइल। ये रही आपकी jarvis फाइल। अभी यहाँ पे मुझे चेक करना है कि भाई जो लॉजिक मैंने लिखा है, जैसे कि यहाँ पे मैंने आउटपुट दिया, ठीक है, वाइल ट्रू का डाल दिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, मैंने ओपन किया, ठीक है, डॉट लोअर कर दिया, रीड सेम चीज़ है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। मैंने इसके अंदर मुझे jarvis का function डालना था और सॉरी मैंने इसे बाहर कर दिया, ये मेरा फॉल्ट था, मुझे ये इसके अंदर डालना है। ओके, I hope इस बार हमें एरर देखने के लिए ना मिले। तो इतनी चीज़ें आपको करेक्ट कर लेनी है। मैं चीज़ें बस मॉडिफाई कर रहा हूँ। हमारे प्रीवियस वाले jarvis के अंदर बहुत सारे ग्लिचेस थे, वो मैं jarvis के अंदर सारी चीज़ें सॉल्व करूंगा और उसे एडवांस बनाऊंगा। Open YouTube Instagram Facebook website, और जैसा कि आप लोग देख सकते हो इसने परफेक्टली कर दिया है। क्लोज, तो यहाँ पे देखो इसने ओपन भी किया और क्लोज भी कर दिया, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं थी यहाँ पे। और ये था हमारे उसका ग्लिच, क्योंकि because जब भी आप इस कीवर्ड से अपना सेंटेंस यूज करते हो तो उसे लगता है कि आप कुछ, ये जो आपने इसके बाद की क्वेरी दी है ये क्वेरी है जिसकी हेल्प से आप उसे ओपन कराना चाहते हो। Alright, place music,
Which song do you want to play, sir?
headlights. देखो अभी क्या है यहाँ पे कि हमें यहाँ पे जो भी चीज़ें हैं ना वो हमें मैनुअली लिखनी पड़ेंगी, क्योंकि हमने प्ले म्यूजिक वाले फंक्शन के अंदर, आपको अगर याद हो तो ऑटोमेशन के अंदर जो प्ले म्यूजिक वाला सिस्टम था यहाँ पे इस एरिया पे, राइट, इस वाले एरिया पे, तो इस वाले एरिया पे हुआ क्या था कि हमने इसे इनपुट दे के रखा है कि भाई जो चीज़ें मैं बोलूँ तो मेरे को वापस से मैनुअली लिखना पड़े, ठीक है। तो मुझे अब इसका सोल्यूशन निकालना पड़ेगा, है कि नहीं। अब ये सोल्यूशन निकालने के लिए अभी आपने एक चीज़ और देखी होगी कि आपका जो फास्ट डीएफ है ये थोड़ा सा स्लो चल रहा है, है ना। मैं स्लो नहीं करना चाहता, तो मैं इस फाइल को यहाँ से डिलीट करूँगा सबसे पहले, ओके। और मैं चाहता हूँ कि भाई मैंने जो अभी कुछ दिनों पहले आप सब लोगों ने मेरे साथ ही वीडियो के अंदर ही गिटहब के अंदर बहुत सारे text to speech functions push किए थे, राइट। आप लोगों ने स्टार मार्क भी कर लिया होगा जहां तक है, नहीं किया कर लो यार जाके, क्यों दिक्कत वाली बात है, ठीक है। सबसे ऊपर दिखेगा आपको टेक्स्ट टू स्पीच, जिन लोगों ने स्टार मार्क नहीं किया यार जाके करो फटाक से। 4 दिन पहले अभी अपलोड किया है अपन ने। तो ये फास्ट डीएफ वाला था, ये TTS DF था। यहाँ पे मैं TTSB वाले का यूज़ करना चाहूँगा क्योंकि ये रिक्वेस्ट मॉड्यूल का यूज़ करके ब्रिटिश ब्रायन की वॉइस है। वॉइस तो हमें वो वाली अच्छी लग रही थी, बेटर थी, बट राइट now मैं इसका नेम सेम ही रखूँगा, या फिर आप इसे एक काम कर सकते हो कि Ctrl Z करो तो आपका ये वाला फाइल आ जाएगा। इसके अंदर सिर्फ आपको ये वाला रिप्लेस कर देना है, स्पीक फंक्शन तो आपका सेम ही है। तो let's see कि क्या अभी आपका स्पीक फंक्शन फास्ट हुआ। अभी यहाँ पे एक एरर देखने को मिलेगा आपको कि ये देखो कि लास्ट वाला ये जो पार्ट है ना ये डिलीट नहीं करता। तो इस चीज़ को भी हम फिक्स करेंगे इस कंप्लीट jarvis सीरीज के अंदर। Play some music,
Which song do you want to play, sir?
तो यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो चुका है ये, है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यहाँ पे। अब ये सॉन्ग वाला बग और सॉन्ग वाली जो पूरा पार्टीशन है कि भाई ये सेकंड चीज़ जब ये सॉन्ग वाली चीज़ पूछता है तो ये चीज़ आप कैसे रिजॉल्व करोगे, ठीक है। तो ये तो आपका आ गया क्या ऑटोमेशन का। तो अभी तो ये समझ लो एक ये सिर्फ ढांचा बना हुआ है, ठीक है, स्ट्रक्चर बना हुआ है जिसके थ्रू हम इसका काम कराएंगे, इनपुट एंड आउटपुट देंगे।
तो आज वाले वीडियो पे हमने क्या क्या किया, थ्रेडिंग को यूज़ किया, चेक किया, jarvis को बनाया, jarvis में input output कैसे लेना है, स्पीक function कैसे फास्ट होगा, ये सारी चीज़ें किया। इनपुट फाइल के अंदर से हमने उसे चेक कराया, थ्रेडिंग की हेल्प से एक साथ रन कराया। I hope ये वाला वीडियो आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, और अगर आप चैनल पे नए हो तो बाकी वीडियोस भी चेकआउट ज़रूर करना। Thanks for watching this video. ये प्लेलिस्ट चलती रहेगी, बस सपोर्ट दिखाते रहना। मिलते हैं अगले वीडियो पे।
मुझे पता है आपको मेरे वीडियोस बहुत ही ज्यादा पसंद आएंगे। अगर आप ऐसे ही और वीडियो देखना चाहते हैं तो अभी स्क्रीन में क्लिक करके आप देख सकते हैं या फिर चैनल में जाकर अपने नॉलेज को और भी ज्यादा बढ़ा सकते हैं। आप।